Manappuram के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, टेक्निकली बात करेंगे, फंडामेंटली कुछ मैं बात करूंगा नहीं ज़्यादा। Manappuram के बाकी फंडामेंटल मुझे सारे बढ़िया दिखते हैं, कोई दिक्कत नहीं, गोल्ड फाइनेंस का बिजनेस है। और टेक्निकली बात करेंगे तो भाई काफ़ी रिजल्ट के बाद गिरा है, तो भाई अपॉर्चुनिटी है, सीएमपी पे खरीदा जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं दिखती है। नीचे एक डिप और लगाई जा सकती है, अगर भाई ये जाता है एक सौ चालीस रुपये के आसपास तो भाई दोनों बाइंग लेवल आपको मैंने बता दिए, यहाँ पर एक डिप लगा लो। और अगर जाता है किसी बस सिनेरियो में, हमेशा से कहीं भी स्टॉक खरीदना जब भी किसी सपोर्ट पे, तो दिमाग में ये हमेशा सोच के रखना है किसी बस सिनेरियो में नीचे जाता है तो क्या मैं करूँगा, मैं इसमें लॉस बुक कर लूँगा या फिर मैं इसे नीचे और ऐड करूँगा। अगर आपको ऐसा लगता है उस स्टॉक में इस तरीके का भरोसा आता है कि भाई अगर ये नीचे जाएगा और मैं इसमें लॉस बुक कर लूँगा, तो भाई उस स्टॉक को फिर खरीदना ही नहीं है, उस स्टॉक को फिर अवॉइड करना है, क्योंकि आपको उस पर भरोसा ही नहीं है। बस वो तो आपने किसी के कहने पर खरीद लिया, किसी चैनल वाले TradingBULL ने बता दिया उसके भरोसे पर खरीद लिया, या फिर इवन कोई भी जो भी है, तो भरोसे पे नहीं खरीदना है, खुद का भरोसा है तभी करना है काम। और अगर नीचे जाना है तो और ऐड करना है। मैंने देखो दोनों लेवल बता दिए, ऊपर के प्राइस में फंसे हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। काफ़ी दिनों से भाई इसने कंसोलिडेशन दिखाया इसी रेंज में, एक सौ साठ एक सौ पचास की रेंज में, तो ये बढ़िया यहाँ पर है, कोई दिक्कत नहीं दिखती है। ज़्यादा नीचे ज़्यादा डाउन साइड दिखती नहीं, एक सौ चालीस लास्ट डाउन साइड दिखती है किसी बस सिनेरियो में। और मे बी यहाँ से मुझे लगता है कि इसमें तेज़ी आएगी, बस ये है टाइम थोड़ा लग सकता है। काफ़ी सारे एन, एन बी एफ सी हैं जो तेज़ हो रहे हैं, लेकिन Manappuram अभी भी थोड़ा सा शांत है। गोल्ड फाइनेंस का इनका काम है। ऑल्दो अगर इस सेक्टर की बात करोगे तो Muthoot finance no doubt leader है, लेकिन Manappuram भी थोड़ा कहीं से भी कम नहीं है इसमें रिटर्न के मामले में। अ, तो ठीक है भाई, अगर करना चाहें तो कर सकते हैं, आपकी मर्जी है और आपका पैसा है। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ सकते हैं, अपना एक व्यू बना सकते हैं। सुननी सबकी है, करनी अपनी है। चैनल पे चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो दोस्तों के साथ शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।